प्रेरणादायक व्यक्तित्व, हल्दी की जैविक खेती करने वाली किसान श्रीमती ट्रिनिटी सैयो। श्रीमती ट्रिनिटी सैयो, जिन्हें हल्दी ट्रिनिटी के नाम से भी जाना जाता है, मेघालय के पश्चिमी जैंतिया हिल्स जिले के मुलीह गांव में रहती हैं। वे हल्दी की लकडोंग किस्म के साथ काम कर रही हैं और अनपढ़ महिलाओं को उनकी आय बढ़ाने के लिए जैविक खेती के तरीके सीखने में सहायता करती हैं। आज वे 900 से अधिक किसानों के साथ काम कर रही हैं और संभवतः हजारों किसानों को प्रभावित कर रही हैं। हल्दी की खेती में अग्रणी होने के लिए उन्हें चौथे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म श्री से सम्मानित किया गया। श्रीमती ट्रिनिटी सैओ ने शुरू में अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए खेती शुरू की थी। अंशकालिक किसान होने के अलावा वह अपने जिले के एक गांव के स्कूल में शिक्षिका भी हैं। हालांकि समय के साथ खेती के क्षेत्र में उनकी रुचि ने उन्हें अपने जिले के किसानों के साथ लाकाडोंग हल्दी की जैविक खेती के महत्व के बारे में अपना ज्ञान साझा करने के लिए प्रोत्साहित किया और इस तरह किसानों को अपनी आय तीन गुना करने में सक्षम बनाया। श्रीमती ट्रिनिटी सैओ अपने जिले के किसानों की आजीविका को बेहतर बनाने की दिशा में अपने निस्वार्थ कार्य के लिए जानी जाती है। भारतीय मसाला बोर्ड ने प्रशिक्षण कार्यक्रमों, संगोष्ठियों, अध्ययन दौरों आदि के माध्यम से क्षेत्र में हल्दी की खेती और विकास के बारे में शिक्षित करने, संरक्षण करने और बढ़ावा देने में उनकी मदद करके कुछ प्रमुख योगदान दिए हैं। वर्तमान में वह 2013 से अब तक मसाला बोर्ड की सदस्य भी हैं। शुरुआत में मुलीह गांव में हल्दी की लाकाचिन किस्म उगाई जाती थी, लेकिन जब श्रीमती सैओ को हल्दी की एक बेहतर किस्म यानी लाकाडोंग हल्दी के बारे में पता चला, तो उन्होंने किसानों में इस खास किस्म की खेती के महत्व के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए और अधिक प्रयास करना शुरू कर दिया। आखिरकार साल 2003 में मसाला बोर्ड के तहत मिलने वाली सब्सिडी के जरिए इस किस्म की खेती को बढ़ावा मिला। हल्दी से लाभदायक आय प्राप्त करने के लिए श्रीमती सैयो ने गांव की महिलाओं को हल्दी की ग्रेडिंग, प्रसंस्करण में शामिल किया और इससे अंततः हल्दी और इसके मूल्यवर्धित उत्पादों का बेहतर विपणन हुआ। वर्ष 2018 में मेघालय सरकार द्वारा शुरू किए गए मिशन लाकाडोंग की मदद से श्रीमती सैयो का लक्ष्य वर्ष 2023 तक 50,000 मीट्रिक टन की लक्षित मात्रा तक पहुंचने के लिए लाकाडोंग हल्दी के उत्पादन को कई गुना बढ़ाना है और इस तरह सरकारी सहायता के साथ और बिना सरकारी सहायता के देश भर में इसके बाजार में अपनी उपस्थिति बढ़ाना है। आज लाइफ स्पाइस फेडरेशन से करीब 100 स्वयं सहायता समूह जुड़े हुए हैं, जिनमें श्रीमती ट्रिनिटी सैयो सहायक महासचिव के पद पर हैं।
श्रीमती सैयो के प्रयासों से उन्हें केरल, कर्नाटक, हरियाणा, पंजाब, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, असम, मैसूर, बिहार, उत्तर प्रदेश आदि जैसे देश के कई राज्यों में अपने मार्केटिंग नेटवर्क का विस्तार करने में मदद मिली है। आगे चलकर उनका लक्ष्य विदेशी बाजारों तक भी पहुंचना है। श्रीमती ट्रिनिटी सैयो को महिला किसान दिवस 2018 के अवसर पर भारत सरकार के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा बागवानी में उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। हल्दी की खेती और खेती को बढ़ावा देने में उनके अमूल्य योगदान के लिए भारत सरकार ने श्रीमती सैयो को 2020 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया था। श्रीमती ट्रिनिटी सैयो द्वारा किए गए उत्कृष्ट कार्य के लिए हम उनको धन्यवाद करते हैं।
अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। नए वीडियो के अपडेट के लिए नीचे दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करें।
चंदन के पौधों की बागवानी। आपको चंदन के पौधे की बागवानी करनी है जो आपको चंदन की खेती करने के बारे से लेकर उसको बेचने तक सारी जानकारी दे सके और आपको हर जगह मदद करता रहे, तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं Shabla Seva संस्थान को, जो आपको चंदन के पौधों तो प्राप्त करवाएगा ही और हर समय एक सही मार्गदर्शक की तरह मौजूद रहेगा। आप हमसे किसी भी प्रकार के प्रोडक्ट और कंपनी के प्रचार के लिए हमारे दिए गए नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं।